किताब पलक जपकते भी लिखी जा सकती है अगली बार जब कोई आपको ये बताने आए कि किताब लिखना कितना कठिन कारे है कितना दुशकर कारे है तो उसे जीन बॉबी की कहानी सनाईएगा जीन डॉमनिक बॉबी एक फ्रांसिसी लेकक और पत्रकार थे जो समय के साथ आगे बढ़ते रहे और हैली नाम की पत्रका के संपादक के पक तक पहुँच गया इस थिती में उनका जीवन अच्छा चल रहा था तेज रफ्तार गाडियों का शौक वो पूरा कर सकते थे बड़े दावतों में बड़े आयोजनों में उनको आमंदरन मिल जाता था नामी गिरामई लोगों के साथ उठना बैटना तो लगा ही रहता था ऐसी स्थिती में एक दिन वो शहर के बाहर अपने बेटे के साथ कहीं गाड़ी से जा रहे थे जब अचानक उन्हें दोड़ा पड़ा जब बीस दिन बाद उन्हें होश आया तो अस्पताल में उन्हों ने खुद को पाया और देखा कि उनका पूरा शरीर लकवा ग्रस्त हो चुका है वो सिर्फ अपनी बाई पलक को थोड़ा सा जबका सकते थे ऐसी स्थिती को लॉग डिन सिंड्रोम कहा जाता है और इसमें शरीर का कोई भी अंकाम नहीं कर रहा होता हाथ पाओं सब कुछ लगवा ग्रस्त था रोज लिखने पढ़ने वाला व्यक्ति कलम उठाना तो छोड़िये उंगली भी नहीं ला सकता था ऐसी स्थिती में जीनने हिम्मत नहीं आ रही है कुछी दिन पहले उन्होंने एक किताब लिखने का करार किया था और उन्होंने उसे पूरा करने का होच दिया उन्होंने पार्टनर एसिस्टेट स्कैनिंग नाम की एक तकनीक सीख ली और पलक जपकने से अक्षर तै होने लगे उनकी पलक कौन सी जपकी, कब जपकी इसके हिसाब से तै होता था कि अक्षर कौन सा लिखा जाएगा और अक्षरों से शब्द बनते थे जीन की पलक जपकती रही, शब्द लिखे जाते रहे और इस तरह The Driving Bell and the Butterfly नाम की एक किताब 1997 में प्रकाशित हो गई अगली बार जब आप से कोई ये कहने आए कि कोई काम करने के लिए कौन से संसाधन नहीं है अगर आप सबसे बुरी स्थिति में हैं तो भी आप काम तो करिये लिए उमीद है आपका आज का दिन अच्छा कुछ देगा और इस मोटिवेशनल मेसेज के साथ हम आज बिता लेते हैं धन्यवाद